हम बात करेंगे आज के अपने जैकपॉट मैच की और Saga Flashback का जो जैकपॉट मैच है आप सभी को पता है, हम लोग फर्स्ट इनिंग में ही क्लीन स्वीप कर चुके होते हैं। सेम वैसा ही आपको इस मैच में देखने को मिलेगा। आपको वर्ल्ड कप वाले जो हमारे मेंबर्स हैं या तो मंथली वाले जो हमारे मेंबर्स हैं उनकी आपको बड़ी विनिंग देखने को मिलेगी। तो इस मैच के बारे में सारी डिटेल मैं आपको बताऊंगा। आज हमने एक मैच कवर किया साउथ अफ्रीका और, अ, इंडिया के बीच में जो मुकाबला चल रहा है पहला ओडीआई, उसमें तीन टी ट्वेंटी मैच हुआ था, तीनों ही हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया था। अभी हमने ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं किया है टाइम की कमी की वजह से, केवल चार लीग हमने यहाँ पे ज्वाइन की हुई है। आप देख सकते हो चारों ही लीग में हम काफ़ी अच्छे पॉइंट से यहाँ पे लीड कर रहे हैं। एक दो लीग मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे हारने का कोई सवाल ही नहीं उठता है, आसानी से हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप कर लिया है। पॉइंट का डिफरेंस आपको देख के समझ में आ गया होगा। अभी हम लोग एक दो दिन बाद से बड़ा इन्वेस्टमेंट करेंगे। अभी क्या है कि सितंबर क्लोजिंग वाला काम अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो दो तीन दिन में वो सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी और उसके बाद हम लोग वर्ल्ड कप के कुछ दिन पहले से ही बड़ा इन्वेस्टमेंट, लाखों में इन्वेस्टमेंट करना हम स्टार्ट कर देंगे। मैं डायरेक्टली आपको सारी चीज़ें क्रिकबज एप्लीकेशन से ही समझा देता हूँ। देखो दो रास्ते हैं प्रेडिक्शन देने के, या तो मैं उन्हीं चीज़ों को लिख करके लाऊँ जिसमें कि मैं टाइम वेस्ट करना नहीं चाहता हूँ और मेरे पास इतना टाइम भी नहीं है, बस आपके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप इस मैच में अच्छा विन कर सको। हमारे मेंबर्स तो विन करेंगे ही करेंगे। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, तीन ओडीआई मैच की सीरीज हुई थी जिसको न्यूजीलैंड ने विन किया था। मैचेज हो रहे हैं विंडीज में। चूँकि इस सीरीज का मैं पहला मैच आपके लिए बना रहा हूँ, प्रेडिक्शन का वीडियो दे रहा हूँ, इसलिए सारी बातें बेसिक आपको समझाना ज़रूरी है ताकि आपको आइडिया लग जाए। यानी ओडीआई सीरीज न्यूजीलैंड ने यहाँ पे जीती थी दो एक से। टी ट्वेंटी की बात करूँ तो पहला मैच जीता था विंडीज ने, वो भी लगभग हार चुकी थी, लेकिन एक रन से, अ, विंडीज की टीम जीत गई थी। एंड इसके बाद देख सकते हो यहाँ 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 न्यूजीलैंड ने मैच को विन किया। लास्ट मैच एक सौ बारह का ही टारगेट मिला था। अ, न्यूजीलैंड, अ, ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ ग्यारह बनाए थे, लेकिन विंडीज इतने कम टारगेट को भी चेस नहीं कर पाई और टाई हो गया था मैच। सुपर ओवर में आसानी से मैच को विन कर लिया था न्यूजीलैंड की टीम ने, यानी तीन एक से ऑलरेडी सीरीज विन कर चुकी है। अब जो लास्ट टी ट्वेंटी मैच होने वाला है, ये प्रेडिक्शन का वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपके लिए बना रहा हूँ। इसमें कुछ चीज़ें ऐसी आपको देखने को मिलेंगी जो कि आप जब तक सारे मैचेज आपने कवर किए होंगे, इन्वेस्टमेंट किया होगा या आपको अच्छे नॉलेज होगी, तभी आप विन कर पाओगे। आप स्कोर बोर्ड जा करके देख लेना, वो सब मायने नहीं रखता है। मैं जो आपको बताऊंगा वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और वो देख के ही आप विन करोगे। तो कुछ प्लेयर मैं यहाँ पे लेता जाऊँगा, आपको मैं बताता जाऊँगा कि उनको लेने की वजह क्या है। सबसे पहले न्यूजीलैंड जो मजबूत टीम है उनके कौन से प्लेयर्स लेने हैं। एमिलिया केर लेना है, सोफी डिवाइन लेना है आपको, ये दो प्लेयर मस्ट पिक हैं। लेकिन आपको कुछ बातें मैं बता दूं, एमिलिया केर लगभग पूरा का पूरा चार ओवर कराएंगी, लेकिन सोफी डिवाइन की बात करूँ तो इनके ओवर का कंफर्म नहीं रहता है। एक मैच में इन्होंने एक भी ओवर नहीं कराया था, एक मैच में इन्होंने तीन ओवर कराया था, एक मैच में और इन्होंने दो ओवर और एक में एक ओवर कराया था।
तो यानी यहाँ पे अनप्रिडिक्टेड बिल्कुल है कि सोफी डिवाइन बॉलिंग कराएंगी कि नहीं कराएंगी। और जहाँ तक बैटिंग का सवाल है तो लास्ट मैच में तो 18 रन बना करके इन्होंने मैच को विन करवा दिया था, लेकिन जनरली अगर देखा जाए तो ये बहुत अच्छी फॉर्म में नहीं है। जितनी अच्छी फॉर्म में रहा करती है पूरे वर्ल्ड क्रिकेट में वुमेंस के काफ़ी बड़ा नाम है सोफी डिवाइन, बट इस सीजन दो मैच इनके अच्छे गए हैं। एक लास्ट मैच जिसमें इन्होंने तीन विकेट लिया था, एक पहला मैच जो इन्होंने खेला था वहाँ भी कुछ विकेट्स इन्होंने दो या तीन विकेट लिया था। आप जा करके देख लेना, वो मायने नहीं रखता है। जो इंपॉर्टेंट बात है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि कैप्टन वाइस कैप्टन ज़्यादातर लोग सोफी डिवाइन को और एमिलिया कैर को बनाते हैं, लेकिन सोफी डिवाइन को बनाने के पहले आपको दस बार सोचना पड़ेगा। कई मैच में ये बॉलिंग कराती हैं, कई मैच में बॉलिंग नहीं कराती हैं, तो इनके बॉलिंग का कंफर्म नहीं है। लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने तीन विकेट लिया था, तीन ओवर आई थिंक बॉलिंग कराया था। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं दिखा भी देता हूँ, चार ओवर यहाँ पे इन्होंने बॉलिंग कराई थी लास्ट मैच में, तेरह रन बनाए थे और सुपर ओवर में भी इन्होंने अठारह रन बना करके मैच को विन करवा दिया था। इसके जस्ट पहले वाला मैच देखोगे तो एक ओवर बॉलिंग कराया था, उसके पहले वाला मैच आप देखोगे तो दो ओवर बॉलिंग किया था इन्होंने। यहाँ पे देखोगे तो तीन ओवर किया था, दो विकेट लिया था, यानी विकेट इनको कहाँ मिला, एक सबसे पहले वाले मैच में मिला, एक लास्ट वाले मैच में तीन विकेट मिला, और बॉलिंग का भी कंफर्म इनका नहीं है, इसलिए इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना थोड़ा रिस्की रहेगा। एमिलिया कैर की जहाँ तक बात है, इस बार बॉलिंग से और बैटिंग से दोनों से ही इन्होंने निराश किया है। लास्ट मैच में फोर्टी प्लस की इनिंग इन्होंने खेली थी, बैटिंग अच्छी करती हैं, बॉलिंग चार ओवर कराती हैं, कई बार डेथ ओवर में बॉलिंग कराती हैं, एक विकेट टेकिंग बॉलर है, लेकिन यहाँ पे कुछ खास वैसा नहीं किया। लेकिन इनको बनाना हमेशा सेफ रहता है क्योंकि हमको पता है कि ये तीन से चार ओवर बॉलिंग कराएंगे, प्लस वन डाउन बैटिंग करने आ रही हैं, तो पॉइंट आपको बिल्कुल देंगी। तो ये दो प्लेयर मस्ट पिक है। अब यहाँ पे एक और प्लेयर की मैं कहानी आपको बता दूँ। यहाँ पे सूजी बेट्स हैं जो कि किसी किसी मैच में तीन से चार कैचेज ले लेती हैं, बहुत अच्छी फील्डर है। लास्ट मैच में इनको एक ओवर भी बॉलिंग नहीं दी गई और जनरली ये बॉलिंग कराती भी नहीं है। लेकिन अगर आप थर्ड टी ट्वेंटी मैच देखोगे वहाँ इन्होंने चार ओवर बॉलिंग कराई थी और विकेट्स भी लिए थे। सेम पिच पे मैच हो रहा है, पांचवा टी ट्वेंटी है, चार टी ट्वेंटी इसके पहले के भी सेम पिच पे हुए हैं। यहाँ पर देख सकते हो इस मैच में इन्होंने चार नहीं तीन ओवर कराया था, दो विकेट लिया था। लेकिन लास्ट मैच में ये बैटिंग से भी फ्लॉप रही और बॉलिंग भी इन्होंने नहीं कराई थी। उसके पहले वाले मैच में बॉलिंग इन्होंने नहीं कराई थी बट 54 रन मारा था। उसके पहले वाले मैच में दो ओवर कराया था इन्होंने। तो सोफी डिवाइन से इनका ओवर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जा रहा है। सोफी डिवाइन किसी मैच में बॉलिंग करा रही है तो किसी मैच में आपको कराते हुए सूजी बेट्स दिख रही है, लेकिन सूजी बेट्स एक स्पिनर है तो ज़रूरी नहीं इनको बॉलिंग दी जाए। अगर बहुत ज़्यादा टर्न मिल रही है पिच पे तो फिर इनको बॉलिंग कराने दिया जाता है और पेसर्स के ओवर काट लिए जाते हैं। जैसे मैं आपको थर्ड टी ट्वेंटी की बात करूँ तो हैली जेनसन, इनको I think बहुत कम ओवर, एक ओवर दिया गया था। इसके अलावा यहाँ पे कुछ और पेसर के ओवर काटे गए थे। जेस केयर जिन्होंने अच्छी बॉलिंग की थी, एक विकेट लिया था, इनका भी ओवर काटा गया था। केवल स्पिनर्स को बॉलिंग दी गई थी। मैं अभी आपको क्रिकबज पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ। ये बहुत मायने रखती है बात। मैं स्टैट्स अगर आपको दिखाऊंगा तो आप ये चीज़ नहीं समझ पाओगे। यहाँ पे देखोगे न्यूजीलैंड की तरफ से एफ जोन्स जो कि एक स्पिनर है, इन्होंने ही बॉलिंग की, चार ओवर तीन विकेट लिया। यहाँ पे आप देख सकते हो सूजी बेट्स ने तीन ओवर करा करके दो विकेट लिया। कार्सन जो कि एक स्पिनर है, इन्होंने दो विकेट लिया। एमिलिया केर ने भी चार ओवर किया, एक विकेट लिया, स्पिनर है। अब यहाँ पे जो मेन इनके पेसर हैं, जेनसन के दो ओवर हुए, जेस केर के और सोफी डिवाइन, ये तीन पेसर है, तीनों ने मिला करके चार ओवर किया। ये हुआ थर्ड टी ट्वेंटी। लेकिन जब सेम वेन्यू पे हो रहा था तो वैसा होता हुआ आपको फोर्थ टी ट्वेंटी में नहीं दिखा। यहाँ पे देख सकते हो चार ओवर तो इस इन्होंने फिर से किया, ये इंपॉर्टेंट है, आपको लेना ही लेना है। एफ जोन्स को चार ओवर करा रही है, विकेट भी ले रही है। अब यहाँ पे जैस केयर को चार ओवर करा दिया गया, तीन ओवर दो की जगह इनको कराया। वैसे ये करती ही हैं जनरली, चार ओवर करेंगी हैली जेनसन। सोफी डिवाइन ने चार ओवर किया। अब यहाँ पे कार्सन के ओवर काट लिए गए, जो कि इसके पहले जो दो मैच खेले थे दोनों में ही उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था। अब इस मैच में आप सोचोगे कि इनको नहीं लेना है और इस मैच में इनको विकेट मिल जाएगा, तीन चार विकेट, दो तीन विकेट ये ले सकती हैं। तो अभी क्या है कि न्यूजीलैंड की तरफ से काफ़ी अनप्रिडिक्टेड चीज़ें हो रही हैं, कभी किसी को बॉलिंग दी जा रही है, कभी किसी को। अब यहाँ आप देखोगे सूजी बेट्स को एक ओवर में बॉलिंग नहीं दी गई, तो आप अगर कैप्टन वाइस कैप्टन बनाते हो सूजी बेट्स को, उनको बॉलिंग नहीं दी गई तो आपकी टीम फ्लॉप हो जाएगी। तो यहाँ पे यही आपको डिसाइड करना है किन प्लेयर को लेना है, क्योंकि आपके पास ये सर्टेन नहीं है कि कौन से प्लेयर को कितने ओवर बॉलिंग दी जाएगी। अगर आप थर्ड टी ट्वेंटी देख करके आप चले होते, जेस केर को आपने नहीं लिया होता, हैली जेनसन को आपने नहीं लिया होता जिनके ओवर काटे गए थे, आपने कार्सन को लिया होता, एमिलिया केर तो डिफ़ॉल्ट पिक है, सोफी डिवाइन को आपने कुछ नहीं बनाया होता, जिस तरीके का इनका परफॉर्मेंस था, बॉलिंग भी नहीं करा रही थी, एफ जोन्स को आपने बिल्कुल लिया होता, तो इनको विकेट मिला नहीं, इनको एक ओवर दिया गया, तो बॉलिंग सेक्शन में तो आपने केवल इन दोनों बॉलर को लिया होता। तो इस तरीके की चीज़ें आपको नहीं करनी है, आपको जो अच्छे प्लेयर है वो लेकर के चलना है। किसको कितने ओवर बॉलिंग दी जाएगी वो तो बाद की बात है। तो इसीलिए मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपके लिए हेल्पफुल हो जाए। यहाँ पे आपको हैली जेनसन को लेना है, एफ जोनस को लेना है, आपको यहाँ पे जेस कैर को लेना है। ये तीन बॉलर आपके लिए मस्ट पिक है, यहाँ से आपको लेना ही लेना है। अब यहाँ पे कार्सन को लेना है कि नहीं लेना है ये डिपेंड करता है यहाँ पे कि पिच कैसी है। तो पिच तो सेम उसी वेन्यू पे मैच हो रहा है, वहाँ पे अलग अलग पिच है। अब यहाँ पे कार्सन को लेना आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा because Sophie Devine का कंफर्म नहीं है कि वो चार ओवर कराएंगी कि नहीं कराएंगी। कार्सन को चार ओवर, तीन से चार ओवर मिलना है, लेकिन इस मैच में बाउंस बैक कर सकती है विंडीज की टीम। उसको देखते हुए इनके भी कुछ बॉलर आपको लेने हैं। पहले तो हैली मैथ्यूज इनकी टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इनकी अगर बात करूँ तो लास्ट मैच में इन्होंने कुछ खास नहीं किया, यहाँ इन्होंने चार विकेट लिया था, बाकी देख सकते हो फ्लॉप रही है। कि सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर अगर मैं बात करूँ विंडीज की तरफ से, वो केवल और केवल हैली मैथ्यूज ही हैं, जो कि कंसिस्टेंट रहती हैं, बट इनका परफॉर्मेंस केवल एक मैच में आया है। यहाँ इन्होंने चार विकेट लिया था, तो उस पिच पे स्पिनर्स को मदद मिल रही थी ज़्यादा, तभी इनको चार विकेट मिला था। इसीलिए सोफी डिवाइन ने हैली जेंसन का ओवर काटा था थर्ड टी ट्वेंटी में, उन्होंने काटा था यहाँ पे जैस खैर का ओवर विकेट लेने के बावजूद। और बॉलिंग किसको दी थी? अपने सारे स्पिनर्स को दी थी, और यहाँ पे सूजी बेट्स को भी बॉलिंग दी थी। सूजी बेट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे आपको बैटिंग सेक्शन में ध्यान देना है, आपने ऑलरेडी सात प्लेयर लिए हुए हैं न्यूजीलैंड के जो आपको लेने चाहिए। यहाँ से के नाइट लगातार परफॉर्मेंस कर रही है, इनको आपको लेना चाहिए। और अलाइने अलाइने दो से तीन दो ओवर कराती हैं जनरली, तो विकेट भी इनको मिल सकता है और ओपनिंग करने आती हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आर विलियम्स को ही लेना है और किसी को आपको नहीं लेना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देंगे। अब यहाँ पे कुछ प्लेयर मिस हो जा रही हैं, जैसे कि ए फ्लेचर ने लास्ट मैच में भी दो विकेट लिया, यहाँ देख सकते हो चार ओवर में दो विकेट लिया, कैच भी लिया, तो ये एक विकेट टेकिंग बॉलर है, तो इस मैच में भी इनको विकेट मिल सकता है। तो या तो आप कार्सन को लो या तो ए फ्लेचर को लो, ये आपकी चॉइस है। लेकिन कार्सन ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है, इसके पहले दो मैच खेली हैं, दोनों में दो दो विकेट मिला। यहाँ इनको एक ओवर ही बॉलिंग दी गई। अब चूंकि इनके बॉलिंग का कंफर्म तो है, इनको तीन से चार ओवर दिया ही जाएगा, आप देख लेना इस मैच में दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे ए फ्लेचर भी विकेट टेकिंग बॉलर है, इनका तो कंफर्म है, तो इनको लेना ज़्यादा बेटर है। बट फिर भी अगर आप चाहो तो यहाँ पे कार्सन के साथ जा सकते हो। पिछले मैच के परफॉर्मेंस के बेसिस पे तो ये टीम बन के तैयार हो रही है, लेकिन आप इसमें चेंज क्या कर सकते हो। देखो हैली जेंसन डेथ ओवर में कराती हैं और जैस कर लास्ट के दो मैच से खेल रही हैं, अच्छा परफॉर्मेंस कर रही हैं, लाइन लेंथ अच्छी रहती है और ये आपको बोनस पॉइंट भी देंगे because ये बोल्ड करती हैं प्लेयर्स को, स्टंप पे बॉल कराती है, एल बी डब्ल्यू भी करती हैं, तो ये आपको ज़्यादा पॉइंट्स दे सकती हैं। एफ जोनस को आपको नहीं हटाना इंपॉर्टेंट है, चार ओवर ये करा ही रही हैं हर मैच में। अब यहाँ पे चेंज आप क्या कर सकते हो, आप बैटिंग सेक्शन में चेंज कर सकते हो, लेकिन उसके लिए फिर आपको एक न्यूजीलैंड के प्लेयर को हटाना पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पे मैडी ग्रीन को ले सकते हो, उनको लेना है तो फिर आप के नाइट को हटा करके उनको आप ट्राई कर सकते हो अपनी टीम में। और यहाँ पे जैसा मैंने आपको बताया, अब यहाँ पे एक आप कर ही सकते हो चेंज बिकॉज आपने एक बॉलर हटा दिया है, मैडी ग्रीन को आप ले सकते हो। मैडी ग्रीन बहुत बड़ा नाम है एंड अगर न्यूजीलैंड की पहले बैटिंग आती है तो आप मैडी ग्रीन को लेना, अदरवाइज आप यहाँ पे के नाइट के साथ ही जाना। फिर आप यहाँ पे एक और प्लेयर ले सकते हो न्यूजीलैंड के, जो कि हो सकती हैं कार्सन। कार्सन को लेने के लिए डायरेक्टली अगर पहले बॉलिंग आती है न्यूजीलैंड की तो आप डायरेक्टली कार्सन को ले लेना यहाँ पे ए फ्लेचर को हटा करके, क्योंकि जल्दी ऑल आउट कर सकती है विंडीज की टीम को न्यूजीलैंड और जल्दी चेस कर सकती है, लेकिन ऐसा होता हुआ दिखा नहीं है। यहाँ पे जितने मैचेज हुए हैं लो स्कोरिंग हुए हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। अब पहला टी ट्वेंटी देख सकते हो, एक सौ पंद्रह पे ऑल आउट हो गई थी विंडीज की टीम, इसको भी नहीं बना पाई थी न्यूजीलैंड की टीम और एक रन से हार गई थी। यहाँ पे विंडीज ने एक सौ सात बनाया, तो इसको चेस करने के लिए भी इन्होंने चार विकेट गंवा दिया और बनाया कब, उन्नीस ओवर पाँच बॉल में।
यहाँ पे तिरानवे बनाया, इसको बनाने के लिए भी इन्होंने पाँच विकेट कमा दिया। यानी यहाँ पे सेकंड इनिंग में अगर पहले बॉलिंग आती है न्यूजीलैंड की तो उस केस में भी विकेट मिलेंगे विंडीज के बॉलर को। यहाँ पे देख सकते हो 111 बना और यहाँ पे टाई हो गया मैच। पहले बैटिंग आई थी न्यूजीलैंड की, उसके बावजूद केवल 111 न्यूजीलैंड भी बना पाई, जबकि इनके विकेट केवल चार गिरे थे। यानी यहाँ पे ज़्यादा रन बनते नहीं है, आपको ज़्यादातर बॉलर्स अपनी टीम में लेना है। आप एक चेंज कर सकते हो अपनी टीम में अगर आप रिस्क लेना चाहो तो। आप यहाँ पे हैली जेंसन को हटा करके डायरेक्टली अपनी टीम में ए फ्लेचर को ले सकते हो। इसके अलावा कुछ और बॉलर हैं इनकी टीम की तरफ से, ये है राम हैरेक करके बॉलर है, ये भी बॉलिंग तीन से चार ओवर करा सकती हैं। इनके पास बहुत सारे बॉलिंग के ऑप्शन हैं, जैसे कि यहाँ पे सी फ्रेसर है, ये तीन से चार ओवर कराती हैं, लेकिन लास्ट मैच में इनको एक ही ओवर बॉलिंग दी गई क्योंकि उसमें रन ज़्यादा पड़ गए थे। तो बॉलिंग के बहुत सारे ऑप्शन हैं इनके पास, उसके अकॉर्डिंग ये बॉलिंग कराते हैं। तो आप देख लेना किसको लेना है किसको छोड़ना है। फ़िलहाल के लिए यहाँ पे मैं इस तरीके से जा रहा हूँ। अगर आपको यहाँ पे ए फ्लेचर को लेना है तो डायरेक्टली आप यहाँ पे ई कार्सन की जगह पे ले सकते हो। उस केस में इनको हटा करके इनको लेना है। जिसकी पहले बैटिंग आएगी उसकी बैट्समैन आपको लेना है। विंडीज़ की पहले बैटिंग आ रही है तो यहाँ पे नाइट को ले लेना। अगर यहाँ पे न्यूजीलैंड की पहले बैटिंग आ रही है तो मैडी ग्रीन को ले लेना। मैंने सारी बातें I think समझा दी है। कैप्टन आपको बनाना है एमिलिया कैर को, वाइस कैप्टन आप इनको बना सकते हो, या तो कैप्टन वाइस कैप्टन आप इनको बना सकते हो हैली मैथ्यूज़ को। ये तीन अच्छी चॉइस है। और अगर आप बहुत रिस्क लेने पे विश्वास रखते हो, पहले बॉलिंग आ रही है न्यूजीलैंड की, उस केस में वाइस कैप्टन इन दोनों में से या इन तीनों में से किसी बॉलर को बना सकते हो। कैप्टन तो आपकी अमेलिया कैर ही रहेंगी अगर न्यूजीलैंड की तरफ से बात करूं, और विंडीज की तरफ से बात करूं तो हैली मैथ्यूज़। इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। एक सोफी डिवाइन तो मैंने आपको बताया है, कंफर्म नहीं है इनके बॉलिंग का। बात करते हैं पेड मेंबरशिप की। हमारा एकमात्र नंबर है Whatsapp number nine one four zero two double three four seven four. यहाँ पे हम लोग मेंबरशिप देते हैं। हमारा चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है, तो हाई रखने का मतलब ये होता है ज़्यादा लोग हमसे जुड़ेंगे नहीं और हम जोड़ना भी नहीं चाहते हैं। हमारे ऑलरेडी बारह हज़ार से ज़्यादा पेड मेंबर्स हैं जो कि रेगुलरली हमसे पेड मेंबरशिप लेते हैं। वर्ल्ड कप के टाइम में ये बारह हज़ार पंद्रह हज़ार हो जाएंगे, जैसे कि आईपीएल में हुआ करते थे, क्योंकि वर्ल्ड कप ज़्यादा लोग खेलते हैं और आईपीएल भी ज़्यादा लोग खेलते हैं। और बीच में बिग बैश लीग वुमेंस भी स्टार्ट होने वाला है, उसका ही पैकेज अभी अनाउंस कर दिया जाएगा, उसका अलग पैकेज रहेगा। तो अगर आप वर्ल्ड कप की का पैकेज लेते हो तो आपको आज से ही टीम मिलना स्टार्ट हो जाएगी। हमारे लगभग सारे स्पॉट फुल हो चुके हैं और नए मेंबर्स को हम लोग जल्दी मेंबरशिप देते भी नहीं है, जो पुराने मेंबर्स हैं उन्हीं को मेंबरशिप दी जाती है, क्योंकि वो हमारे हर एक रूल्स को जानते हैं, समझते हैं और उसके अकॉर्डिंग इन्वेस्टमेंट करते हैं। आप सभी को लगता है कि एक अच्छी टीम दे देने से आप विन कर जाओगे, लेकिन उसके भी बियॉन्ड बहुत सारी चीज़ें होती हैं, रूल्स होती हैं, किस समय लीग ज्वाइन किया जाए। कई बार हम अपोनेंट्स भी आपको बताते हैं, कई बार टाइम बताते हैं, आपको आपके बजट के अकॉर्डिंग इन्वेस्टमेंट बताया जाता है और लीग बताया जाता है और आपको उसके अकॉर्डिंग विन करवाया जाता है। तो ऐसे मेंबर्स विन करते हैं जो बातों को समझ पाते हैं।
हम लोग डेमो या ट्रायल टीम नहीं देते हैं। अगर आपका बजट हो तभी आप मेंबरशिप लीजिए, अदरवाइज प्रिडिक्शन के वीडियो आपके लिए आएंगे टाइम टू टाइम। आप उसके थ्रू हमारे वीडियो को देख करके विन कर सकते हो। पुराना Telegram Channel कॉपीराइट स्ट्राइक की वजह से काम नहीं कर रहा है। नया Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो आप ज्वाइन कर लीजिए। एंड इसके अलावा जो यूट्यूब चैनल हमारा ये नया ही है, उसका अगर आपने उसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट दोस्त Ankur is signing out. Bye bye.